Hello friends, welcome to mission D T plus YouTube channel. कैसे हैं आप सब? तैयारी अच्छी चल रही होगी, तैयारी कर रहे होंगे, पढ़ाई कर रहे होंगे। सो, आज का जो मेरा लेक्चर रहने वाला है वो लेक्चर मेरा जीके पे रहेगा। जीके का हमारा लेक्चर नंबर फोर रहेगा। अब इससे पहले जीके के तीन लेक्चर्स आ चुके हैं, lecture one, lecture two, lecture three. जिन्होंने नहीं देखे वो देख लेना। जीके का लेक्चर नंबर फोर से एज यूजुअल you know कि सितंबर के करंट अफेयर्स हमारे चल रहे हैं। सो, हमारा करंट अफेयर्स तो मैंने लिख ही दिया है। सितंबर 2009 के करंट अफेयर्स को मैं कवर अप कराऊंगी, क्योंकि इसमें हमें सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर सभी करंट अफेयर्स को कवर कराना है। उसमें मैंने बताया था सौ डेढ़ सौ जितने भी क्वेश्चंस पॉसिबल हो पाए, जो इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स रहेंगे हर महीने से सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर से, उन सबको हम कराने की कोशिश करेंगे। तो इसमें जो मैंने पहले वाले वीडियोज़ दी हैं उन सारे लेक्चर्स के अंदर ट्वेंटी फाइव तक मैंने क्वेश्चंस को कर कवर अप करा दिया था। तो इस वाली वीडियो में ट्वेंटी सिक्स ऑनवर्ड्स जो हैं सितंबर के करंट अफेयर्स रहेंगे। सो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स से ये रहेगी ये वीडियो। तो जिन्होंने नहीं देखी थी वो आप पहले वो वीडियोस देख लेना जिसमें आपके वो वाले करंट अफेयर्स ताकि कवर अप हो जाएं जो इंपॉर्टेंट थे। सारे इंपॉर्टेंट ही करंट अफेयर्स यहाँ पे कराऊंगी। तो जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स थे वो मैं कवर अप करा भी चुकी हूँ और आगे भी होते रहेंगे। सो आई ट्वेंटी सिक्स ऑनवर्ड्स जो है ये वीडियो रहेगी। सो, देखिए हम अपने क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स से स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स देखो क्या कह रहा है। कह रहा है which of the following country will host trilateral maritime exercise Malabar Malabar 2019 between India, Japan and USA. अब देखो ये सितंबर के करंट अफेयर्स हैं, ये वैसे हमारा पास्ट हो चुका है, बट हमें तो अपने करंट अफेयर्स को कवर अप करना है ना, तो हमें सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर सभी के करने हैं। तो हम सितंबर से स्टार्ट, हम ये हमारी ये सीरीज सितंबर से स्टार्ट हो चुकी है, जिसके हम पच्चीस क्वेश्चन पहले कर चुके हैं, छब्बीसवां क्वेश्चन ये है। तो अब ये वाला जो मालाबार 2019 था, अब ये पास्ट हो चुका है, ये हो चुका है हमारा। ये छब्बीस सितंबर से चार अक्टूबर के बीच में होना था मालाबार। मैंने इसको देखो हिंदी में भी लिख दिया है, बाईलिंगुअल लिखा है। कौन सा देश भारत, जापान और यूएसए के बीच त्रिपक्षीय समुद्री अभ्यास जो मालाबार। अब देखो इसी एक ही क्वेश्चन से ये तो पूछ रहा है 2019 की मेज़बानी कौन करेगा, मेज़बानी कौन सा देश करेगा, इंडिया, जापान, यूएसए या चाइना। अब एक ही क्वेश्चन से मैंने बताया था, जैसे कि हम 25 क्वेश्चंस में करते आए हैं, एक ही क्वेश्चन से तीन तीन चार चार क्वेश्चंस कवर अप होते हैं। तो हमें बस क्या करना है, जस्ट एक बार ध्यान से लिसन करना है, सुनना है कि कौन क्या क्वेश्चन दिया है, उसके अंदर क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे, कि उस क्वेश्चन से वो क्वेश्चन ना आके क्या पता कोई और क्वेश्चन पूछ ले। अब देखो क्वेश्चन क्या आ सकता है कि जो हमारा अभी 2019 में जो हुआ था समुद्री अभ्यास हुआ था, वो क्या नाम था उसका। तो चार ऑप्शंस आ जाए कोई भी, उसके अंदर एक मालाबार होता है। एक क्वेश्चन ये कवर अप हो सकता है कि कौन सा अभ्यास था, तो वो मालाबार समुद्री अभ्यास था 2019 में। एक क्वेश्चन यहाँ से कवर हुआ। लेकिन इसमें तो या क्या पूछ रहा है कि भारत, जापान और यूएसए के बीच में जो त्रिपक्षीय समुद्री अभ्यास हुआ था उसकी मेजबानी कौन करेगा, तो उसकी मेजबानी जापान करेगा। इंडिया, जापान, यूएसए और चाइना में जापान करेगा। एक बार आप सुन लोगे तो आपको ये कभी नहीं भूलेगा, जब एग्जाम में देखने को मिलेगा तो आप इसको जस्ट टिक करके आओगे, ठीक है। तो इससे ही इंपॉर्टेंट कुछ बातें जो हैं आपको मालूम है, ये पॉइंट्स टू रिमेंबर जो है मैं स्टार में लिखती हूँ।
पॉइंट्स टू रिमेंबर रहेंगे ये, जो आपको याद करनी है ये बातें, ठीक है। और ये क्या है हमारा ट्वेंटी थर्ड एडिशन है किसका, ट्राइलेटरल मैरीटाइम एक्सरसाइज का। और ये कब से कब तक हुआ था, ये जो मालाबार हमारा ये ट्राइलेटरल मैरीटाइम एक्सरसाइज हुआ था, ये हुआ था छब्बीस सितंबर से लेकर चार अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस तक हुआ था। इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स और बता देती हूँ। कह रहा है जो हमारा ये अभ्यास था मालाबार दो हज़ार उन्नीस, त्रिपक्षीय समुद्री अभ्यास मालाबार का तेईसवां संस्करण, that means twenty third edition, Japan के तट पर छब्बीस सितंबर से चार अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस तक भारत, जापान और संयुक्त राज्य अमेरिका की नौ सेनाओं के बीच निर्धारित है। मालाबार दो हज़ार उन-, जो दो हज़ार उन्नीस है, साझा मूल्यों और सिद्धांतों के आधार पर भारत, जापान, अमेरिका नौसेना सहयोग को और मजबूत बनाने और अंतर क्षमता को बढ़ाने का प्रयास करेगा, ठीक है। सो फ्रेंड्स देखिए हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन क्या कह रहा है, कह रहा है in September two thousand nineteen defence minister Rajnath Singh commissioned Indian coast guard ship. Indian coast guard ship क्या होता है, भारतीय तटरक्षक जहाज। देखो मैंने दोनों लैंग्वेज में लिखा है, डैश एट चेन्नई पोर्ट। अब देखो वही पूछ क्या रहा है हमसे, आई सी जी एस, आई सी जी एस मतलब इंडियन कोस्ट गार्ड शिप कहाँ पे, मतलब इसका क्या नाम था। और इसी से क्वेश्चन हमारा क्या क्या कवर होते हैं, कवर अप होते हैं कि ये एक तो ये बता रहा है कि चेन्नई पोर्ट पे हुआ था। एक क्वेश्चन मेरा यहाँ से कवर अप होता है, डिफेंस मिनिस्टर कौन है हमारे, राजनाथ सिंह, हमारे रक्षा मंत्री कौन है, राजनाथ सिंह। तो मतलब एक ही क्वेश्चन से कितने कितने क्वेश्चन हमारे कवर अप हो जाते हैं जीके करते हुए। कह रहा है सितंबर टू थाउजेंड नाइनटीन में defence minister Rajnath Singh commissioned Indian coast guard ship, that means भारतीय तट, तटरक्षक जहाज, क्या किया था एट चेन्नई पोर्ट पे, that means सितंबर दो हज़ार उन्नीस में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने चेन्नई बंदरगाह पर भारतीय तटरक्षक जहाज, इसमें से ये जहाज का नाम बताना है कौन सा जहाज था, को कमीशन किया। कहाँ पे किया, चेन्नई पोर्ट पे किया था। किसने किया था, राजनाथ सिंह ने किया था। राजनाथ सिंह कौन है, हमारे डिफेंस मिनिस्टर हैं। अब हमें बताना है उसका, जो भारतीय तटरक्षक जहाज है उसका क्या नाम था, इंडियन कोस्ट गार्ड शिप का क्या नाम था। तो वो हमारा आई सी जी एस चेतक था, आई सी जी एस वराहा था, या फिर हमारा आई सी जी एस विशाल था, या आई सी जी एस आकाश था। ये हमारा आई सी जी एस वराहा था, जिनको सितंबर के करंट अफेयर्स जिन्होंने नहीं पढ़े, क्योंकि हमें पता है कि हम न्यूज़पेपर नहीं पढ़ते, हम टीवी नहीं देखते, फालतू के काम जितने मर्जी करा लो, WHATSAPP पे हम कितनी मर्जी चैट करा लो, टिकटॉक पे वीडियोस दिखवा लो, बट करंट अफेयर्स पढ़ने का किसी के पास टाइम ही नहीं है। जीके को सब क्या कर देते हैं, स्किप करने की कोशिश करते हैं कि जीके तो हमसे होनी नहीं, अपने आप इतनी वास्ट है, बट ऐसा नहीं है। जीके को करना भी उतना ही इंटरेस्टिंग है जितना बाकी के सब्जेक्ट्स हैं। आप English, Hindi, maths, idiom phrases को कितने अच्छे तरीके से कर रहे हो, वो कैप सेक्शन को कितने अच्छे तरीके से लर्न कर रहे हो, शॉर्ट ट्रिक्स से करा रही हो, आपको मज़ा आ रहा है करने में, कमेंट सेक्शन से पता चलता है कि कितनी अच्छी ट्रिक्स से मैं जैसे करा रही हूँ आपको वो ट्रिक्स जो हैं बहुत ही अच्छी लग रही हैं। तो उससे आप जब सारे सब्जेक्ट्स को इतने अच्छे तरीके से कर रहे हो तो जीके को क्यों नहीं, तो जीके भी उतना ही इंटरेस्टिंग है जितने कि बाकी सब्जेक्ट इंटरेस्टिंग होते हैं। तो देखो एक एक क्वेश्चन में कितने कितने क्वेश्चन कवर अप हो रहे हैं, क्या पता किस टाइप का क्वेश्चन पेपर में हमें देखने को मिल जाए। तो इसलिए जीके को हमें नहीं स्किप करना। आई सी जी एस वराहा, तो इसका ये नाम था। अगर आपने एक बार सुन लिया ना कि ये जो हमारा ICGS Indian coast guard ship Chennai port पे हुई थी तो उसका क्या नाम था, अगर ये चार ऑप्शन दिखे वरहा आपको एक सेकंड में याद आ जाएगा कि ये ऑप्शन में था, ये हमने कहीं सुना हुआ है, कहीं पढ़ा हुआ है, ठीक है। अब आपके लिए कुछ होमवर्क रहता है, तो आपके लिए जो होमवर्क रहेगा वो ये रहेगा, ICGS that means Indian coast guard ship का हेड क्वार्टर कहाँ पे है, ठीक है, इसका हमारा हेड क्वार्टर कहाँ पे है। जो ये वीडियो को पूरा देखेगा वो देखेगा कि कुछ होमवर्क मिला था और उस, उस होमवर्क को करने की कोशिश करेगा। मालूम है तो ठीक है, कमेंट सेक्शन में लिख देना, नहीं मालूम तो आप नेट पे सर्च करके लिख देना। नेट पे सर्च करके भी लिख दोगे तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस ये है कि कमेंट करना। अब देखो एक क्वेश्चन पूछा है, तो अगर आपको नहीं मालूम आप क्या करोगे, नेट पे सर्च करोगे। नेट पे सर्च करोगे तो आपको उस टाइम तो मालूम चल जाएगा ना, नेट पे सर्च करने के बाद, तब आप कमेंट सेक्शन में लिख देना। हमारा मोटिव क्या है कि हमें समझ आना चाहिए, हमें याद हो जानी चाहिए। तो that means I C G S का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, बेशक आप सर्च करके लिख देना, बट कमेंट सेक्शन में रिप्लाई कर देना कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, ताकि आपको माइंड में आ जाए, याद रहे कि हमें हेडक्वार्टर्स जो है होमवर्क में कभी पूछा था और पूछा था तो हमने सर्च किया था, सर्च किया था, नहीं मालूम होगा तो सर्च करोगे, सर्च करोगे और फिर कमेंट करोगे तो आगे जाके याद रहेगा कि ये चीज़ हमने सर्च करके कमेंट की थी। क्योंकि एक बार अगर हम कोई चीज़ देख लेते हैं या फिर टाइप कर देते हैं, लिख देते हैं, वो हमारे माइंड में सेट हो जाती है हमेशा के लिए, ठीक है। इसके बाद इससे हम 28 क्वेश्चन देखते हैं। इसी की थोड़ी सी डिटेल बता देती हूँ। कह रहा है रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने भारतीय तटरक्षक जहाज आईसीजीएस वराह को कमीशन किया। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने चेन्नई पोर्ट पे, कहाँ पे किया था, चेन्नई पोर्ट पे किया था, में आयोजित एक विशेष समारोह में भारतीय तटरक्षक जहाज आईसीजीएस वराह को कमीशन किया। जहाज तटरक्षक बल के सात अतटीय गश्ती जहाज़ों की श्रृंखला में ये चौथा है। यह वेस्टर्न कमांड के तहत कर्नाटका के न्यू मैंगलोर में आधारित है, ठीक है। ये किस लिए था, ये ट्विन इंजन हेलीकॉप्टर और स्विफ्ट बोर्डिंग, खोज और बचाव, कानून प्रवर्तन और समुद्री गश्त संचालक के लिए चार उच्च गति वाली नावों को लेकर जाने में सक्षम है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट था अपने आप में। It is capable of carrying a twin engine helicopter and four high speed boats for swift boarding, search and rescue, law enforcement and maritime patrolling operations. So बहुत ही इंपॉर्टेंट था ये आईसीजीएस वराह। सो देखिए हमारा क्वेश्चन नंबर 28 क्या कह रहा है, कह रहा है recently Narendra Singh Tomar, Narendra Singh, Singh Tomar has launched a mobile app named as dash that will provide farmers with information about the best demonstrations of high yielding crops and seeds at nearby area. तो मैंने इसको बहुत बड़ा क्वेश्चन था, इसके चार ऑप्शंस हैं, कौन सी ऐप पूछ रहा है, किसने, नरेंद्र सिंह तोमर ने। अब हमारे नरेंद्र सिंह तोमर कौन है, ये हमारे एग्रीकल्चर एंड फार्मर मिनिस्टर है, ठीक है, एग्रीकल्चर एंड फार्मर मिनिस्टर। तो मैं इसका क्वेश्चन अगर हिंदी में बोल कहते हो तो ब-, बोल देती हूँ, ये हमारे agriculture and farmer welfare minister, farmer welfare minister हैं, ठीक है, तो हमारा यहाँ से ये क्वेश्चन भी कवर अप होता है। दैट मीन्स हमें एक चीज़ और नहीं पता चल जाती है कि हमारे नरेंद्र सिंह तोमर कौन है, agriculture and farmer welfare minister. इसकी हिंदी में मैं बता देती हूँ, मैंने क्वेश्चन नहीं लिखा। निम्नलिखित में से नहीं, ऐसे है कि हाल में ही नरेंद्र सिंह तोमर ने डैश नाम से एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है जो किसानों को आसपास के क्षेत्र में उच्च उपज वाली फसलों और बीजों बीजों के सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन के बारे में जानकारी प्रदान करेगा। तो वो कौन सी ऐप थी? तो इसमें हमें ऐप का नाम बताना है। फसल ऐप थी, कृषि किसान ऐप थी, कृषि दर्शन ऐप थी, या इनमें से कोई भी नहीं। तो इन्होंने नरेंद्र सिंह तोमर ने वैसे दो ऐप लॉन्च की थी। एक ऐप का नाम तो ये था कृषि किसान ऐप, इसके साथ साथ इन्होंने एक C H C, C H C machinery app भी इन्होंने लॉन्च की थी। तो आप ये भी एक्स्ट्रा में लिख लेना। इन्होंने फिलहाल क्वेश्चन में जो पूछा है एक ही ऐप का पूछा है, बट इन्होंने दो मोबाइल ऐप लॉन्च की थी। इन्होंने दो मोबाइल ऐप जो है लॉन्च की थी, टू मोबाइल ऐप्स लॉन्च की थी नरेंद्र सिंह तोमर तोमर ने। तो दो मोबाइल ऐप कौन कौन सी थी? एक तो थी हमारी ये कृषि किसान ऐप, एक थी C H C machinery app. ठीक है, इन दोनों ऐप्स का मैं आपको डिटेल बता देती हूँ। इन्होंने जो ये की थी, कह रहे हैं Narendra Singh Tomar launches two agriculture related mobile apps. अगर आपके पास क्वेश्चन में एक ही मोबाइल ऐप आती है तो एक ही देनी है, दोनों आ जाती है तो दोनों ऑप्शन में लगानी है। कई बार मतलब दोनों दे के पूछ लेता है, थर्ड ऑप्शन दे देगा बोथ वन एंड टू, तो दोनों हैं, तो दोनों नाम आपको याद करने हैं। C H C farm machinery app है, C H C machinery, C H C farm कह रहा है C H C farm machinery app थी, और एक हमारी ये कृषि किसान ऐप थी। ये दो ऐप इन्होंने क्या किया था, लॉन्च की थी। तो हमारे ये इन्होंने ये दो ऐप जो लॉन्च की हैं, कहाँ की है? नई दिल्ली में। Agriculture and farmer welfare minister Narendra Singh Tomar launched two agriculture related mobile application C H C farm machinery and Krishi Krishi Kisan. कहाँ पे की थी इन्होंने? नई दिल्ली में। तो इससे क्वेश्चन ये भी अराइज होता है कहाँ पे हुई थी, तो ये न्यू दिल्ली में हुई थी। The customer hiring services centre, ये सी एच सी की फुल फॉर्म बता रही हूँ मैं, कस्टमर हायरिंग सर्विसेज सेंटर और C H C app will allow farmers to avail the custom hiring services of C H S C H C located in the radius fifty kilometre, पचास किलोमीटर की रेंज तक जो उसके दायरे में थी ये। The app connects the farmer with custom hiring services centre in their area. Krishi Kisan app will provide farmers with information about the best demonstration. मतलब ये किसके बारे में बता रहा है कि आसपास के कितने जो हमारी सीड्स हैं उनके आसपास के एरिया में, उस चीज़ को इन्होंने जो है बताया था हमारा इस ऐप में। मतलब क्या डिटेल दी गई इस ऐप की। इस ऐप में ये बताया गया कि जो हमारा कृषि किसान ऐप है, किसानों को आसपास के क्षेत्र में उच्च उपज वाली फसलों और बीजों के सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन के बारे में जानकारी प्रदान करेगा। क्लियर? तो ये हमारा इन्होंने कहाँ पे किया था, ये क्वेश्चन ये भी अराइज होता है इन न्यू दिल्ली। ये जो दोनों ऐप लॉन्च हुई थी न्यू दिल्ली में हुई थी। तो हमारे एक ही क्वेश्चन से दो तीन क्वेश्चन जो हैं कवर अप हो जाते हैं।
सो देखिए हमारा क्वेश्चन नंबर 25 क्या कह रहा है, which of the following institute will host the second Singapore Indian hackathon. निम्नलिखित में से कौन सा संस्थान दूसरे सिंगापुर इंडिया हैकथॉन की इंडिया हैकथॉन की मेजबानी करेगा? आईआईटी दिल्ली, आईआईटी मुंबई, आईआईटी कानपुर या आईआईटी मद्रास। तो इसको आपको ऑप्शंस में देना है। सबसे पहले ये हैकथॉन होता क्या है, मैंने यहाँ पे लिख दिया है, ठीक है। हमारा ये हैकथॉन होता क्या है जिनको नहीं मालूम, it is it is a design like event in which computer programs and other involve in software development including graphics design, interface designers, project management and others, ठीक है। तो अब हमें ये बताना है कि इसकी मेज़बानी कौन करेगा। तो इसकी आईआईटी दिल्ली, आईआईटी मुंबई, आईआईटी कानपुर, आईआईटी मद्रास ने की थी इसकी मेज़बानी। अब तो ये हमारा पुराना हो गया, सितंबर के करंट अफेयर्स हैं ये। तो इसकी जो मेज़बानी आईआईटी मद्रास ने की थी। अब ये हमारा है क्या कह रहा है, ये जो हमारा सेकंड एडिशन है of Singapore, Singapore Indian hackathon will be organised by IIT Madras Chennai from September 28 to 29, दो दिन के लिए हुआ था, 28 और 29 सितंबर को this year. India Singapore hackathon is the first of its kind joint international hackathon between India and Singapore during the selected bright students. ये किसके, किसके लिए था? ये ब्राइट स्टूडेंट्स को सेलेक्ट करने के लिए था from India and Singapore will work in collaboration to develop innovative and out of the box solution for some of the daunting problems faced by our society. इस बार की जो थीम थी वो क्या थी? This year the hackathon is focused on quality of education, good health and clean energy. कह रहे 20 teams with 6 team members each will participate in the hackathon and top teams will win prizes from the prime minister Narendra Modi. जो टीमें जीती थी उनको नरेंद्र मोदी जी ने क्या है प्राइज दिया था। अब ये जो ये हैकथॉन है ये कौन कंडक्ट करता है? ये M H R D conduct करता है। तो अब आपके लिए एक होमवर्क ये हो गया कि ये एम एच आर डी क्या है हमारा, हमें एक तो ये एम एच आर डी की फुल फॉर्म बतानी है आपको, ठीक है। तो आपका एक ये दूसरा होमवर्क हो गया, एक होमवर्क मैं पहले दे चुकी हूँ, सेकेंड होमवर्क ये है, इसकी फुल फॉर्म बतानी है। और ये एम से मैं बताती हूँ, ये मिनिस्टर हैं, आगे आपको इसकी फुल फॉर्म कंप्लीट बतानी है, पता है तो तब भी लिख देना, नहीं पता तो आप बेशक नेट से सर्च करके, गूगल पे सर्च करके कमेंट कर देना, जिससे आपको मालूम चल जाएगा। नहीं पता तो तब भी आपको सर्च करना है एंड then comment section में बताना है एम एच आर डी की क्या फुल फॉर्म है और इनके मिनिस्टर कौन है, ठीक है। एम से मिनिस्टर बता ही रही हूँ, आगे आपको बताना है और इसके मिनिस्टर हमारे फिलहाल कौन है, ठीक है। एम एच आर डी की फुल फॉर्म और M H, M H R D minister, ये क्वेश्चन मैंने पहले दिया था, ये आपको होमवर्क में मेरी कमेंट सेक्शन में बताना है, क्लियर। सो देखिए हमारा क्वेश्चन नंबर 30 क्या कह रहा है, 30 कह रहा है PM Modi will formally declare India as open defecation free ODF. अब देखो यहाँ से एक हमें ओडीएफ की फुल फॉर्म पता चलती है, open, open defecation free, open defecation free, ठीक है। ओडीएफ की हमें फुल फॉर्म पता चली। अब कह रहा है पीएम मोदी ने क्या करा, डिक्लेयर कब किया था India as open defecation free on, कब किया था, 1 अक्टूबर को, 2 अक्टूबर को, 15 अक्टूबर को या 25 अक्टूबर को, ठीक है। अब हमें इन चारों में से एक ऑप्शन को हमें बताना है। पीएम मोदी औपचारिक रूप से भारत को डैश को खुले में शौच मुक्त, खुले में शौच मुक्त that is open defecation free कब घोषित करेंगे?
वैसे तो ये पास्ट हो गया, आप घोषित कर चुके हैं, कौन सी डेट को किया था ये अब हमें बताना है। अभी तो हम अपना पास्ट करंट अफेयर्स को जो है अच्छे से रिवाइज करना चाह रहे हैं। तो ये इन्होंने 2 अक्टूबर को किया था, ठीक है। तो इससे हमारा एक क्वेश्चन तो ये होता है कवर अप कब किया था, और एक ओ डी एफ की हमें यहाँ से फुल फॉर्म कवर अप होती है। उसके बाद ये कहाँ पे किया था, अब ये कहाँ पे किया था, ये किया था साबरमती रिवर फ्रंट इन अहमदाबाद, ठीक है। एक क्वेश्चन यहाँ से ये कवर अप हो गया। क्वेश्चन ये आ जाए कि ओ डी एफ जो है कहाँ पे, जो पीएम मोदी ने घोषित किया था कहाँ पे किया था, अहमदाबाद में किया था, साबरमती रिवर फ्रंट। एक क्वेश्चन यहाँ से कवर होता है कि हमारा साबरमती रिवर कहाँ पे है, अहमदाबाद में है, ये क्वेश्चन भी कवर अप हुआ। That means एक ही क्वेश्चन से पाँच पाँच छः छः क्वेश्चन को कवर अप करा रही हूँ। सो देखिए कितनी इंपॉर्टेंट है हमारी जी के। सो अब ये, ये 2 अक्टूबर को ही क्यों हुआ था, ये क्वेश्चन यहाँ से कवर अप हुआ क्यों, क्योंकि occasion of 150 birth anniversary of Mahatma Gandhi. ये तो सबको पता है कि 2 अक्टूबर को महात्मा गांधी का जो है, वो बर्थ एनिवर्सरी होती है, बट ये नहीं मालूम होगा, किसी किसी को मालूम भी होगा कैंडिडेट को, ऐसा नहीं कह रही किसी को नहीं मालूम। तो ये जो एनिवर्सरी थी ये वन फिफ्टियथ एनिवर्सरी थी। ऐसा क्वेश्चन आ जाए कि अभी जो रिसेंटली 2 अक्टूबर को महात्मा गांधी की बर्थ एनिवर्सरी गई वो कौन से नंबर की एनिवर्सरी थी, तो 148, 149, 150, 115, चार ऑप्शन आ जाए तो उसके अंदर भी आपको ये चीज़ याद रहेगी कि वो वन फिफ्टियथ बर्थ एनिवर्सरी थी महात्मा गांधी की। तो देखो एक क्वेश्चन क्या था कि पीएम मोदी ने कब डिक्लेयर किया ओडीएफ, हमारा कब डिक्लेयर किया था, 2 अक्टूबर को किया था। 2 अक्टूबर को क्यों किया था, क्योंकि वन फिफ्टियथ बर्थ एनिवर्सरी थी किसकी, महात्मा गांधी की। कहाँ पे सेलिब्रेट किया था, अहमदाबाद में, साबरमती रिवर फ्रंट के पास। और ओडीएफ की फुल फॉर्म क्या है, ओपन डिफेक्शन, डेफिकेशन फ्री। तो एक ही क्वेश्चन से कितने सारे क्वेश्चन कवर अप हुए, तो ये पॉइंट्स टू रिमेंबर में ये चीज़ें भी लिख लेना, क्लियर। इसी की थोड़ी सी जो है मैं न्यूज़ और बता देती हूँ। Prime prime minister Narendra Modi will formally declare India as open defecation free ODF on second October during a function to be held in Ahmedabad. जो है अहमदाबाद में हुआ था, 2 अक्टूबर को फंक्शन हुआ था। Prime Minister Modi is scheduled to address a mega convention of more than 20,000 sarpanch. 20,000 से ज़्यादा सरपंच उस जो मेगा कन्वेंशन था उसमें शामिल हुए थे from across the country which will be held at Sabarmati river front in Ahmedabad on the occasion of the one fiftieth birth anniversary of Mahatma Gandhi. जो मैंने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आगे बोर्ड पे मेंशन भी कर दिए हैं। Out of 20,000 sarpanch, 10,000 sarpanch will from Gujarat. 20,000 sarpanch में से 10,000 सरपंच तो सिर्फ और सिर्फ गुजरात से थे। Sarpanch from Uttar Pradesh, Maharashtra, Rajasthan, Madhya Pradesh, Chhattisgarh, Punjab, Haryana, Bihar and other states and union territories will also participate in the event. कहाँ कहाँ से देखो सरपंच आए थे, उत्तर प्रदेश से, महाराष्ट्र से, राजस्थान से, मध्य प्रदेश से, छत्तीसगढ़ से, पंजाब से, हरियाणा से, बिहार से और भी बहुत सारे स्टेट से 20,000 से ज़्यादा सरपंच ने इस मेगा कन्वेंशन में पार्टिसिपेट किया था।
सो देखिए हमारा थर्टी फर्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है according to I I F L wealth Hurun India rich list 2019, who among the following, ये फॉलोइंग है F O double L, who among the following has been named as India's richest man. India का आई I F L के according, I I F L wealth के अकॉर्डिंग इंडिया का सबसे ज़्यादा रिचेस्ट मैन कौन है? चार नाम है, अजीम प्रेमजी, साइरस पूनवाला, रतन टाटा या मुकेश अंबानी। ये क्वेश्चन वैसे इजी है, सबको मालूम होगा, बट इसकी डिटेल्स जो है वो मे बी ना मालूम हो, तो इसका आंसर एज यूजुअल पिछले एट्थ कॉन्सिक्यूटिव ईयर, पिछले आठ लगातार आठ सालों से मुकेश अंबानी जो है हमारे इंडिया की रिचेस्ट मैन के टॉप लिस्ट में है। सबसे टॉप पे हमारे पिछले लगातार एट कॉन्जिक्यूटिव ईयर्स, आठ साल से लगातार यही हमारे टॉप लिस्ट पे रहे हैं, टॉप वन पे रहे हैं। ये हमारे कौन है? मुकेश अंबानी। ये हमारे रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के क्या हैं? चीफ हैं। रिलायंस इंडस्ट्री के हमारे चीफ हैं। As you all know Jio जिंदाबाद। तो ठीक है, उसके बाद हमारे इससे ये आंसर करेक्ट होता है। तो अब इनकी जो है कुछ इनकी जो प्रॉपर्टीज़ हैं, इनके जो मतलब कितना अमाउंट है ये मैं बता देती हूँ। अंबानी की कितनी संपत्ति बोल सकते हैं, रुपीज़ तीन लाख अस्सी हज़ार सात सौ करोड़, तीन लाख अस्सी हज़ार सात सौ करोड़। जो ये हैं हमारे टॉप फर्स्ट पे हैं। टॉप सेकंड पे कौन है? देखो कई बार क्या होता है, टॉप फर्स्ट तो ना आपको भी पता होगा जीके के क्वेश्चंस किस टाइप से पूछे जाते हैं। टॉप वन तो देखो सबको मालूम होता है कि हमारे मुकेश अंबानी है। टॉप सेकंड आजकल जो जीके के क्वेश्चंस को पूछने का ट्रेंड आ गया ना, एग्जामिनर क्या करता है, टॉप वन तो देखो सभी मा-, याद कर लेते हैं कि टॉप वन पे ये था, इसने टॉप वन पे मतलब माउंटेन की चढ़ाई टॉप पे मतलब सबसे पहले किसने की। तो आजकल जो ट्रेंड आ गया ना जीके के क्वेश्चंस को पूछने का, वो सेकंड नंबर पे आ गया है कि मतलब सबसे पहले तो इसने चढ़ाई की, दूसरे नंबर पे किसने की। तो सिमिलर वे में मुकेश अंबानी तो हमारे रिलायंस इंडस्ट्री के जो चीफ हैं, ये तो हमारे टॉप वन पे हैं। टॉप टू पे कौन है, टॉप थ्री पे कौन है, कई बार इस टाइप से क्वेश्चन आ जाता है। तो हमारे टॉप वन पे तो अंबानी जी हैं, टॉप टू पे लंदन बेस्ड एस पी हिंदुजा। इनकी कितनी है संपत्ति टोटल, रुपीज़ एक लाख छियासी हज़ार पाँच सौ करोड़। ये इतना मैटर नहीं करता, लेकिन ये मैटर करता है कि कौन सी सीरीज़ में कौन से फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ पे कौन है, ये नहीं पूछेगा आपसे, बट फिर भी आपको नॉलेज होनी चाहिए। एक लाख छियासी हज़ार पाँच सौ करोड़, ठीक है। हमारे थर्ड नंबर पे हैं अजीम प्रेम जी। अब अजीम प्रेम जी कौन है, आप इसको कमेंट सेक्शन में बताना अजीम प्रेम जी कौन है। चलो नहीं पता तो मैं बता देती हूँ, ये हमारे विप्रो के फाउंडर हैं। सो हमारे अजीम प्रेम जी कौन है, हमारे विप्रो के फाउंडर हैं। ये हमारे कौन से नंबर पे हैं, ये हमारे थर्ड नंबर पे हैं। तो इनकी जो टोटल संपत्ति है वो कितनी है, रुपीज़ एक लाख सत्रह हज़ार सौ crore, one lakh seventeen thousand hundred crore, ठीक है। इसके बाद हमारे फोर्थ नंबर पे हैं, वैसे तो फर्स्ट सेकंड थर्ड दो तीन ही लर्न कर लो, लेकिन फोर्थ नंबर तक चार लिस्ट तक बता देती हूँ। वैसे टॉप टेन तक देख सकते हो आप, नेट पे देख लेना, गूगल पे सर्च कर लेना। साइरस पूनवाला हमारे जो है फोर्थ नंबर पे है, इनकी जो टोटल संपत्ति है ये कितनी है, 89,800 करोड़, ठीक है। अब ये क्वेश्चन क्या है, no women made it to the top 10 richest Indian list. जो इंडिया की टॉप 10 की लिस्ट है उसके अंदर कोई भी वुमेन नहीं है, कोई भी वुमेन नहीं है, no women made it in to the top 10 richest Indian list, ठीक है। अब देखो मैंने, अ, ये वाला भी आपको बता दिया अजीम प्रेमजी के बारे में, इनके बारे में आप सर्च कर लेना ये कौन है हमारे, ठीक है, कुछ काम आपका भी बनता है। इसका आई आई एफ एल का फुल फॉर्म बता देना आप, ठीक है, ये आपका होमवर्क में रहेगा। आई आई एफ एल की फुल फॉर्म क्या है पता है तो कमेंट में बता देना, नहीं पता तो सर्च करके कमेंट में बता देना, लेकिन बतानी जरूर है, ठीक है। एक चीज़ ये बता देना आई आई एफ एल के सी ई ओ कौन है, ठीक है, ये दो चीज़ आपकी होमवर्क रहेंगी। आई आई एफ एल के सी ई ओ कौन है, आई आई एफ एल की फुल फॉर्म क्या है, आई आई एफ एल वेल्थ हमारा होता क्या है, ये यही होता है इंडियन की जो रिचेस्ट, जो रिच की लिस्ट आती है 2019 की जैसे आई थी, 18 की भी आई होगी, मतलब आई थी, तो उनके अंदर इनकी, अ, इनका जो है मे-, मेजर रोल रहता है। तो आपको ये दो वर्क दिया है, फुल फॉर्म बताना और सी ई ओ बताना। वन मोर थिंग, आज जो है ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ दिसंबर है, पढ़ाई में इतना ज़्यादा बिजी हो गई कि इतने सारे क्वेश्चंस मैं करा चुकी हूँ, जो कि मुझे स्टार्टिंग में बोलना चाहिए था। Merry Christmas to all of you candidate, जो भी आप इस वीडियो को देख रहे हैं। तो आज 25 दिसंबर के साथ मेरी क्रिसमस आप सबको बहुत मुबारक हो। आपकी मतलब जीवन में बहुत सारी ढेरों खुशियाँ आएँ, आपको जल्दी से जॉब मिले, जो चीज़ आप चाहते हैं आपको वो मिले। तो पढ़ाई में इतना ज़्यादा बिजी हो गई थी, बार बार हर क्वेश्चन में सोचती हूँ बता के जाऊँगी, बट स्किप हो जाता है। तो merry Christmas to all of you. इसके बाद हम इसका 32 क्वेश्चन देखते हैं, क्लियर। सो देखिए हमारा क्वेश्चन नंबर 32 क्या कह रहा है, कह रहा है H D F C E R G O general insurance company. ये H D F C E R G O क्या है, जनरल इंश्योरेंस कंपनी है हमारी, ठीक है। Has tied, has tied up with which of the following, ये क्या है, which of the following bank कह रहा है हमारी ये H D F C E R G O general insurance company ने किसके साथ टाई अप किया था, कौन से बैंक के साथ टाई अप किया था, to launch mosquito disease protection policy, to launch mosquito disease protection policy. तो किसके साथ टाई अप किया था, H D F C E R G O ने हमारी एयरटेल पेमेंट बैंक के साथ क्या किया था, टाई अप किया था। Indian post payment bank, पे, पेटीएम पेमेंट बैंक, धनलक्ष्मी बैंक या एयरटेल पेमेंट बैंक। तो हमारा जो ये H D F C E R G O general insurance company थी, इन्होंने किसके साथ, एयरटेल पेमेंट बैंक के साथ क्या किया था, टाई अप किया था। अब आपके लिए जो वर्क रहेगा वो ये रहेगा, H D F C E R G O के सी ई ओ कौन है, ठीक है, ये आपका वर्क रहेगा। एच डी एफ सी की फुल फॉर्म क्या है, ये भी आपका वर्क रहेगा, ठीक है। इसके बाद मैं आपको इससे कुछ डिटेल दे देती हूँ। चलो मैं ये बता देती हूँ, हाउसिंग हमारी एच डी एफ सी की फुल फॉर्म मैं बताती हूँ, इसका सी ई ओ आप बताना, ठीक है। हाउसिंग, कोई बात नहीं, कुछ काम मैं आपका आसान कर देती हूँ। हाउसिंग डेवलपमेंट फाइनेंस लिमिटेड, ठीक है। चलो ये चीज़ मैंने आपको फाइनाइ-, अ, फाइनेंस कॉर्पोरेशन, सी से कॉर्पोरेशन, ठीक है, ये हमारी एच डी एफ सी की फुल फॉर्म है, कभी कभी आ जाती है H D F C bank है ना हमारा, तो जो हमारा प्राइवेट सेक्टर बैंक है इसकी फुल फॉर्म क्या है, हाउसिंग डेवलपमेंट फाइनेंस कॉर्पोरेशन। बस आपको क्या करना है, H D F C E R G O की आपको फुल फॉर्म बतानी है, क्लियर। अब मैं आपको इससे रिलेटेड थोड़ी सी डिटेल बता देती हूँ। कह रहा है Airtel payment bank and H D F C E R G O general insurance company under the corporate agency tied up launched an innovative mosquito disease protection policy. अब इन्होंने इसके साथ ये क्या लॉन्च किया, ये प्रोटेक्शन पॉलिसी क्या थी, कह रहा है mosquito disease protection policy offers, क्या क्या ऑफर किया इन्होंने, cover against seven common mosquito borne diseases, जो मच्छर से फैलने वाली डिसीजेज हैं उसको इसी के अंदर पॉलिसी के अंदर क्या किया जाएगा, ऑफर किया जाएगा, कवर किया जाएगा। कौन कौन सी, डेंगू, मलेरिया, चिकनगुनिया, जापानीज है, ये क्या है, एनसेफेलिटीज, काला अजर, लिम्फेटिक एंड जीका वायरस। तो इन्होंने क्या किया, the product which is a part of the wallet insurance portfolio of H D F C E R G O will be offered to the remittance customer of Airtel payment bank at a nominal cost of rupees ninety nine per annum, ठीक है। तो इसके बाद हम इसका थर्टी थ्री क्वेश्चन देखते हैं। सो हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री देखिए, कह रहा है India, India Kazakhstan, Kazakhstan spelling देख लेना, India Kazakhstan joint military exercise Kazan 2019 will take place in, कहाँ पे होगा, कह रहा है भारत कजाकिस्तान संयुक्त सैन्य अभ्यास। संयुक्त सैन्य अभ्यास आपने देखा होगा जीके के अंदर इस टाइप के क्वेश्चंस तो जरूर पूछे जाते हैं। तो जितने भी करंट अफेयर्स मैं करा रही हूँ ना, ये सारे अपने आप में बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और एक एक करंट अफेयर्स से देखो कितने कितने सब क्वेश्चंस कवर हो रहे हैं। That means एक क्वेश्चन बताती हूँ, उसके साथ उसके चार पाँच क्वेश्चंस किसी और तरीके से कैसे पूछे जा सकते हैं उन सबको भी कवर अप कर देती हूँ। तो कह रहे हैं संयुक्त सैन्य अभ्यास, और ये जितने भी हमारे लेटेस्ट करंट अफेयर्स पिछले छः महीने के हमें क्वेश्चन पेपर में देखने को मिलते हैं, तो इनसे एक एक क्वेश्चन तो पक्का देखने को मिलता है। संयुक्त सैन्य अभ्यास है या जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करा रही हूँ ना, इससे तो एक पक्का देखने को मिलेगा। अभी इससे पहले भी मैंने कराया था, तो इससे दो दो क्वेश्चन पहले जो कराया था। संयुक्त सैन्य अभ्यास में कहाँ पे होगा, शिमला में, गैंगटॉक में, पिथौरागढ़ में या डिब्रूगढ़ में। ये पिथौरागढ़ में हुआ था, ये हो चुका, ये दो से पंद्रह अक्टूबर के बीच में हुआ था। तो अब तो हम दिसंबर कर रहे हैं ना, तो दिसंबर चल रहा है, सितंबर के कर रहे हैं, तो ये दो से पंद्रह अक्टूबर के बीच में होना था। और ये हमारा फोर्थ एडिशन है ऑफ एन एनुअल इवेंट। इसके बारे में जो ये संयुक्त सैन्य अभ्यास है इसके बारे में थोड़ी सी डिटेल दे देती हूँ क्या है हमारी ये। तो ये हमारा कह रहा है इस अभ्यास में भारतीय और कजाकिस्तान सेना दोनों के लगभग सौ सैनिक शामिल होंगे, जो विभिन्न आतंकवादी रोधी अभियानों के संचालक के दौरान प्राप्त अपने अनुभव को साझा करेंगे। जो अभ्यास है काजिन 2019 है, एक वार्षिक कार्यक्रम का चौथा संस्करण है, दैट मीन्स फोर्थ एडिशन है, जो कजाकिस्तान और भारत में वैकल्पिक रूप से आयोजित किया जाता है। इस अभ्यास का उद्देश्य, इसका उद्देश्य क्या है, पर्वतीय इलाकों में आतंकवाद निरोधी अभियानों पर जोर देने के साथ कंपनी स्तर के संयुक्त प्रशिक्षण का संचालक करना है।
सो देखिए हमारा क्वेश्चन नंबर 34 क्या कह रहा है, कह रहा है इंडिया रैंक्ड एट, इंडिया की कौन सी रैंक है किसमें, place in world's digital competitiveness ranking. तो इस टाइप की रैंक वाले क्वेश्चन भी बहुत बार पूछे जाते हैं कि इंडिया की कौन सी रैंक है, seventy seven, eighty one, forty four, thirty two, किसके अंदर, वर्ल्ड डिजिटल कॉम्पिटिटिवनेस रैंकिंग, मतलब कि जो हमारा वर्ल्ड डिजिटल होता जा रहा है, इकॉनमी जो है हमारी इसके अंदर कॉम्पिटिटिव इकॉनमी कितनी हो चुकी है किसकी, इंडिया की। सो ये हमारा इस बार फोर्टी फोर्थ पोजीशन पे था हमारा इंडिया, वो किसमें, वर्ल्ड डिजिटल कॉम्पिटिटिवनेस रैंकिंग में। फर्स्ट और सेकंड पे कौन था, US was ranked at the world most digitally competitive economy. World most digitally competitive economy में हमारा यूएस फर्स्ट रैंक पे था और जो सेकंड रैंक पे था वो सिंगापुर था, followed by Singapore in second place. Second place पे हमारा कौन था, सिंगापुर था। सो ये हमारा ये कह रहा है India has advance to four places to forty fourth position in terms of digital competitiveness in the world. The country has made improvements in terms of knowledge and future readiness to adopt and explore digital technologies. Clear? So friend देखो हमारा 35 क्वेश्चन क्या कह रहा है, यूपी के CM has announced an annual aid of dash for triple talaq victim. अब ये वाला क्वेश्चन अपने आप बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये पीछे बहुत ज़्यादा फेमस हुआ था, आपने भी न्यूज़ चैनल्स पे देखा होगा। ये ट्रिपल तलाक विक्टिम्स पे जो हमारे यूपी के सीएम है, यूपी के सीएम कौन है, वैसे तो मैंने लिख ही दिया यहाँ पे, योगी आदित्यनाथ है, आप सबको मालूम भी हो गया, तो बहुत ही जस्ट सिंपल सा क्वेश्चन है। तो हमारे जो यूपी के सीएम हैं योगी आदित्यनाथ, उन्होंने क्या अनाउंस किया था, एक एनुअल एड, मतलब एक एनुअल मतलब वार्षिक राशि देने के लिए कहा था किसको, जो ट्रिपल तलाक के विक्टिम्स हैं, जो ट्रिपल तलाक के विक्टिम्स हैं उनको कितनी राशि जो है एनुअली उन्होंने कहा था कि वो देंगे, अनाउंस किया था, 4000, 6000, 8000 या 10,000। तो ये 6000 थी। और ये कौन से स्कीम के अंडर थी, ये हमारी पी एम जे वी के। ये भी पता होना चाहिए कि यूपी के जो सीएम है कौन है, उन्होंने ट्रिपल तलाक विक्टिम के लिए कितनी अमाउंट जो है उन्होंने क्या किया था, अनाउंस किया था कि उतने अमाउंट ट्रिपल तलाक विक्टिम को दिए जाएंगे। और कौन सी स्कीम के under, P M J V K, that means प्रधानमंत्री जन विकास कार्यक्रम, प्रधानमंत्री जन विकास कार्यक्रम। ये वाला बहुत ही अपने आप में इंपॉर्टेंट है और बहुत ही, अ, फेमस भी रहा था, बहुत ही न्यूज़ चैनल पे भी रहा था। अ, तो इसके, इसके अंदर इन्होंने बताया था कि जो ट्रिपल तलाक विक्टिम्स हैं उनको, अ, जॉब दी जाएगी, उनको नौकरी प्रोवाइड की जाएगी, उनको सरकारी मकान दिए जाएंगे, बहुत कुछ डिक्लेयर किया था इसने, इन्होंने, जो हमारे ये सीएम है इन्होंने ये कहा था कि इनको जॉब्स वगैरह प्रोवाइड की जाएगी, इनको 6000 रुपये एनुअली दिए जाएंगे, इनको सरकारी मकान दिए जाएंगे, बहुत सारी उन्होंने कहा था फैसिलिटी प्रोवाइड करेंगे, सरकारी मकान वगैरह दिए जाएंगे, बहुत कुछ उन्होंने बताया था कि ये सब इनको दिया जाएगा। तो मैं वैसे बता देती हूँ क्या क्या ये न्यूज़ थी। अब मुफ्त में इलाज कराया जाएगा, इन्होंने ये कहा था कि इन विक्टिम्स का जो है कोई भी मतलब किसी भी तरीके का चार्ज नहीं लिया जाएगा। Uttar Pradesh chief minister Yogi Adityanath announced an annual Assistance of 6000 to the victim of triple talaq till their rehabilitation. They will also get free legal aid from the state government. भाई हर चीज़ इनको मुफ्त में जो है सुविधाएं सारी जो है दी जाएंगी। The chief minister interacted with the victims of triple talaq under the Pradhan Mantri Jan Vikas Karyakram PMJVK। So friends देखो 35 क्वेश्चन मैंने कवर अप करा दिए, वीडियो आधे घंटे की हो गई है। सो 35 क्वेश्चन के साथ मैं इस वीडियो को यहीं पे फिनिश कर देती हूँ, क्योंकि फिर इससे ज़्यादा बड़ी वीडियो हो जाती है। जो जीके जो है आधे आधे घंटे की वीडियोस रहेंगी, उसमें जितने भी क्वेश्चंस कवर अप होंगे। अब ऐसा नहीं है कि मैंने कहाँ से 24, 25 से जहाँ से भी स्टार्ट किए थे, ऐसा नहीं है कि मैंने 10 से 12 क्वेश्चन कराए हैं, उन 10 से 12 क्वेश्चन के अंदर भी तो कितने सारे क्वेश्चन को हमने कवर अप किया है। सो आधे घंटे की जो वीडियोज़ रहेंगे जीके की रहेंगी, उसके अंदर जितने भी क्वेश्चन कवर अप होंगे और उनके अंदर कितने सारे क्वेश्चन कवर अप हुए, उसका जो होमवर्क था वो सब आपको करना है। जीके को अच्छे से समझ लेना, अच्छे से इसके नोट्स बना लेना। एक बार जीके बस एक बार जस्ट रिवाइज करने की देर होती है, उसके बाद तो क्वेश्चन कहीं से भी आ जाए तो वो हमें जो है कवर अप हो जाएगा। सो मैं इस 35 क्वेश्चन के साथ जीके को यहीं पे फिनिश करती हूँ। नेक्स्ट वीडियो में जीके और 35, 36 ऑनवर्ड्स रहेगी, तो इसी के साथ आप पढ़ते रहिए। Till then bye bye, take care, have a nice day. और हाँ, कमेंट सेक्शन में ये भी बता दिया करो वीडियो कैसी लगी, और अपना जितना भी मैं यहाँ पे, अ, वर्क देती हूँ करने के लिए उसको भी कमेंट सेक्शन में जो है रिप्लाई कर दिया करो। So thanks.